ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा वो सभी लोग अपना वोट दिखागे डालेंगे तो मैं समझता हूँ किशी को बेवजा ये गणित नहीं बठाना चाहिए कॉंग्रेस के विधायके हैं वो सभी दिखागे डालेंगे और साड़े तीन साल से जो विधायक कॉंग्रेस सरकार को समर्षन दे रहे हैं हर समय हमारे साथ रहे मैं समझता हूँ वो सभी हमारे साथ रहेंगे और हमारी पार्टी के तीनों मीदवार चुनाब जीत कर जाएंगे कथित तोर पर जो पांचवी कैंडिट हैं वो निर्दली हैं लेकिन हम सब जानती हैं कि भाजपा के ही विधायकों ने उनका नमंकन भरवाया है तो ये बाजपा के लेकिन बाजपा का संख्या बहल सतर एकतर का है जीतने के लिए बयासी चाहिए तो को मैं समझता हूँ कितनी कोशिश कर लें लेकिन तीनों मीदवार कौंगर्स पार्टी जीत कर जाएंगे और ना से व्राजपान में जहां जहां भी कॉंगर्स अपने मिदवार उतार रही है महां हमारी पार्टी के करने जीत कर जाएंगे ये सभी दल कॉंगर्स के सरकार का समतनाच से नहीं कर रहे हैं 2018 से कर रहे हैं तो मुझे सब पर भरोसा हम सब लोगों को है आप लोग फालतू में विवाद पैदा करने की कोशिश ना करें जो कि जो हमारे साथ लोग थे बलकि हो सकता है अब भाजपा का जो आप देखो देश में क्या हो रहा है शिव सेना बीजेपी के साथ थी वो छोड़के चली गई अकाली दल बीजेपी के साथ थे वो छोड़के चले गई अलग बहुत सारे दल थे जो बाजपा को समर्थ नमारी लोग बढ़ जाएंगे बाजपा समर्थ पार्टियों की संक्या कम हो रही है और राजस्तान में हम लोग मजबूती से काम कर रहे है बाजपा के साथ हमारे जीदेंगे और जो भाजपा के साथ ही सोचते हैं कि कांग्रेस में सेनमारी कर सकते हैं उनको भूल जाना चाहिए क्योंकि सभी कांग्रेस की विदायक अपना वोट दिखा कर डालेंगे ये कानून निया मेराज सभा का तो बेवज़ाए ये एक तरहे का माहौल पैदा करने का मसमत को फायदा नहीं है आज हमारी दोदिवसी कारशाला है सब मिलकान यहां संकल पी लेंगे आने वाले समय में कैसे एक जुटता से चुना लड़ा जाए और मैं बार बार कह रहा हूँ कॉंग्रेस पार्टी की सरकार कैसे रिपीट हो हम लोग इस बात को मानना पड़ेगा हम लोगों को कि एक बार हम सिर्फ 50 विधायक रह गए थे एक बार सिर्फ 21 विधायक रह गए थे तो उन कारणों के चर्चा भी होनी चाहिए कि ऐसा क्या कारण कि जनता बहुमत देती है और हम राईस्थान में सरकारीժीट नहीं कर पाते हैं हमाई सरकारीपीट डिली में हुई 3 वार असाम में हुई 3 वार आन्ड़ू सरकारीपीट नहीं होती है लेकिन किन कारणों से क्लुचत रिपीट नहीं करता है हैं हम सही दिश्या पर सही कदम उठाकर आगे बढ़ेंगे तब ही रिपीट कर पाएंगे और रिपीट करने के लिए सब की एक चुत्ता से मनशा है कि हम सरकार रिपीट करें कॉंगर्स की मुझे पूरा विश्वास है कि अगर इस रास्ते पर चलेंगे और पहले के जो हमने करने की नेकिन नौजवान किसान 36 कौम के लोग Congress के साथ रहेंगे और 2023 के चुनाओं में हम लोग हमाई सरकार दुबारा बनाएंगे वहां पर बहुत विस्तार से चर्चा हुई अलग अलग समीट ने रिपोर्ट डाली है और जो अंतिम डेक्लरेशन वह आया था उसे भारत जोडने का हम लोग ने संकर लिया यात्रे हम लोग निकालेंगे और महिलाओं को OBC, Dalit, कमजोर वर के लड़ साथी और नौजवानों क को प्राफ्मिंट देने की बात करी थी लेकिन वह सब AICC अपने तरफ पर कर रही है यह जो चुनाव है यह समिक्रन और जो AICC की जरूरते हैं उसको देकर किया जा रहा है जैसे मैंने कल भी कहा था जो जो अमीद्वार हैं यह सबसे सार्चा हुई है चाहे हमारे मुखमंत राजस्तानों हम लोग अच्छी तरह चुनाव जीतेंगे बलकि मैं तो है कहता हूं कि जित्ता लोग सोचते हैं उससे ज्यादा मत लेकर हम लोग अपने उमिद्वार हैं जैसे मैंने कहा ना आपको लोग अठकले लगाएं ख्याली पुलाव बनाएं आरोप लगाएं हैं नहीं होना चाहिए और जो लोग यह समझते हैं कि यहां कहीं को गुंजाइश है उनको समझना चाहिए कि तीनों हमारे उमिद्वार जीत कर जाएंगे और जित्ता बहुमत है उससे ज़्यादा वोट लेकर जीत कर जाएंगे